नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी आसान और सरल तरीके से कटोरी वाला Blouse Cutting एंड Stitching. तो देखिए, सबसे पहले हम अस्तर की Cutting करेंगे, उसके बाद जो ब्लाउज का हमारा कपड़ा है उसकी Cutting करेंगे। तो ब्लाउज का जो अस्तर है उसको हमें डबल करके रखना है इस तरीके से, और आसान और सरल तरीके से बताऊंगी। इस तरीके से अगर आप Cutting करेंगे तो किसी भी साइज का ब्लाउज बना लेंगे और इसकी फिटिंग भी बहुत अच्छी आती है। जो नाप का ब्लाउज है उसको हमें ऐसे करके रखना है। अब देखिए, यहाँ पे जो चेस्ट है वो सोलह है, पीछे का जो पल्लर है सोलह है, यानी कि बत्तीस चेस्ट है। अब इसकी जो लंबाई है बारह इंच। अब यहाँ पे शोल्डर है वो दस इंच है। तो सबसे पहले हम सोलह इंच पे निशान लगाएंगे। ये हो गई हमारी चेस्ट सोलह। अब हमें यहाँ पे तीन इंच लेना है सिलाई के लिए। अब इसको हमें एक पल्लर छोटा एक बड़ा करना है इस तरीके से। अब हम यहाँ पे जैसे हमारा पीछे का पल्लर था बारह इंच का था पीछे का पल्लर, तो हम यहाँ पे लेंगे तेरह इंच इस तरीके से। आगे का जो पल्लर है वो डेढ़ इंच हम ज़्यादा लेंगे। अब इसको हमें ऐसे करके डबल करना है। अब इसके बाद हम शोल्डर लेंगे पाँच इंच और रुमाल लेंगे साढ़े पाँच इंच, चौखूटा निशान, उसके बाद गोलाई। गले की चौड़ाई लेंगे हम यहाँ पे दो इंच और पीछे की जो गले की लंबाई रहेगी वो हमारी दस इंच की रहेगी। अब इसके बाद हम ये जो पीछे का पल्लर है इसको गले को बाद में काटेंगे। आधा इंच हमें आगे का पल्लर Cutting करना है। दो इंच हमने गले की चौड़ाई ली है, सात इंच गले की लंबाई और इसको हमें गोलाई में Cutting करना है। अब हमारा तीरे का निशान आएगा यहाँ पे साढ़े बारह इंच पे, बारह इंच और आधा, एक इंच हम यहाँ पे लेंगे और तीरे का शेप इस तरीके से। अब हमें अपना जो फिटिंग का कपड़ा है वो निकालना है। आठ इंच है हमारा फिटिंग का कपड़ा, क्योंकि हमारी जो चेस्ट है वो बत्तीस है, तो एक पल्लर हमारा सोलह इंच का है, तो सोलह का आधा आठ इंच। अब आठ इंच को हम तीन भागों में बांटेंगे। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे तीन इंच से थोड़ा सा कम यानी कि ढाई इंच, ढाई इंच का तो तीरा बनाएंगे और बाकी जो यहाँ पे कपड़ा है साढ़े पाँच इंच उसकी कटोरी बनाएंगे।
अब देखिए यहाँ पे हमें अच्छा सा शेप का निशान लगाना है, एकदम अच्छा लगे कि ये हमारा कटोरी का शेप है, इस तरीके से। तो जब भी हम कटोरी वाले ब्लाउज को काटेंगे तो हमें कपड़े को तीन भागों में बांटना है। एक भाग का हमें तीरा बनाना है, दो भाग की कटोरी बनानी है। तो साढ़े पाँच इंच की हमने एक कटोरी बनाई है, ढाई इंच, दो इंच और आधा, तीन इंच से थोड़ा सा कम, आधा इंच। तो ये यहाँ पे तीरा है। अब हम इसकी Cutting करते हैं। तो ये बगली का तीरा, ये कटोरी और ये हमारा नीचे का तीरा है। अब हमें बाजू की Cutting करनी है। ये कपड़ा बचा हुआ है हमारा बाजू के लिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हमारी कटोरी है ना उसको रखना है और थोड़ा सा हमें एक एक इंच बड़ा काटना है उसको। जैसे ये हमारी Cutting है ना कटोरी की, इसको हमें ऐसे कुन्नी में रखना है। इसमें क्या है, पप आना चाहिए ना प्लेट के लिए, हमें एक इंच यहाँ से नीचे की साइड से इस तरीके से लेना है और एक इंच हम इधर की साइड से लेंगे इस तरीके से। और नीचे की साइड हम डेढ़ इंच लेंगे बीच में। बीच में हमने यहाँ से डेढ़ इंच लिया और इसको देखिए हमें अच्छे से गोलाई में ऐसे, सबसे पहले हमें यहाँ से देखिए इस तरीके से Cutting करनी है। अब देखिए यहाँ पे हमने डेढ़ इंच लिया, यहाँ पे एक इंच, यहाँ पे एक इंच और बाकी हमारा देखिए यहाँ पे थोड़ा सा आधा इंच ज़्यादा है, यहाँ पे भी आधा इंच ज़्यादा है क्योंकि वो जो सिलाई में जाएगा। ये देखिए कितना अच्छा शेप है कटोरी का। तो अब हम बाजू की Cutting करेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमारा जो कपड़ा है चौड़ाई में वो है इस तरीके से नौ इंच है। तो इसको हमें ऐसे रखना है क्योंकि हमारी जो बाजू की जो चौड़ाई है कपड़े की वो अठारह इंच की होनी चाहिए। अब हमारी जो बाजू है इसको हमें ऐसे रखना है इस तरीके से और यहाँ पे हम डेढ़ इंच ज़्यादा ले रहे हैं क्योंकि सिलाई में भी जाएगा। अब हम यहाँ पे लेंगे Cutting के लिए दो इंच। अब इसको देखिए हमें ऊपर की साइड ऐसे लेके जाना है। अब यहाँ पे जुड़ा हुआ है बाजू पे, इसको भी अलग कर लेंगे। अब हमारा जो ये कपड़ा है इसको हमें डबल करके रखना है।
यहाँ पे रखेंगे अपना पीछे का पल्लर, यहाँ पे रखेंगे हम अपनी कटोरी और ये हमारा बगली का तीरा, ये हमारा नीचे का तीरा। इस तरीके से हमने अपने जो पल्लर है वो रख लिए। साड़ी का जो कपड़ा है उसको थोड़ा बड़ा ही काटेंगे। ये हमारा पीछे का, ये नीचे का तीरा है, ये बगली का तीरा है, ये कटोरी है। अब हमें बाजू की Cutting करनी है। अब देखिए ये बाजू है ना, इसको हमें ऐसे रखना है क्योंकि कपड़ा हमारा पूरा चौड़ाई में आना चाहिए। इस तरीके से रखेंगे तो चौड़ाई नहीं मिलेगी। इस तरीके से रख रहे हैं। अब मैं आपको इसकी Stitching बताती हूँ। अब देखिए अस्तर और कपड़े पे हमने सिलाई लगा ली है और ये सारे जो इसके पार्ट है ना उन पे हमने पूरे पे सिलाई लगाई है, अस्तर और जो साड़ी के कपड़े हैं इस तरीके से। देखिए इस तरीके से रखना है और यहाँ पे भी तीरे पे भी। अब अस्तर के बराबर इनकी Cutting कर लेंगे। अब देखिए कटोरी को हम इस तरीके से डबल करेंगे ऐसे करके। अब हमें यहाँ पे डेढ़ इंच लेना है और इसकी लंबाई तीन इंच की रखेंगे प्लेट की। और इसको देखिए हमें यहाँ से कम करते हुए इस तरीके से लेके आना है एकदम शेप में। और इसी के बराबर हम दूसरी साइड भी प्लेट डालेंगे। अब देखिए हमारी ये प्लेटें दोनों डल गई। अब यहाँ पे हमें इसको ऐसे जोड़ना है, कटोरी को ऊपर से रखेंगे, यहाँ से सीधा ना इसको ऊपर ऐसे रखना है। कटोरी को खींचना नहीं है हमें। अब देखिए नीचे का तीरा है उसको भी जोड़ेंगे हम। नीचे का तीरा है उसको हमें ऐसे रखना है। प्लेट को हम अंदर की साइड ही रखेंगे।
जो बगली का तीरे का जो कपड़ा है वो ज़्यादा है, उसको काटना है। अब दूसरी साइड भी देखिए हमें कटोरी को जोड़ना है, बराबर करके रखना है। अब देखिए यहाँ पे जो मैंने कपड़ा काटा था नीचे की साइड से, तो इस तरीके से जो कपड़ा बाहर निकल रहा है तो इसको हम काटना चाहें तो काट भी सकते हैं। तो यहाँ पे हमें तीरे को भी जोड़ेंगे। प्लेट को देखिए हम इस तरीके से अंदर की साइड ही रखेंगे। अब देखिए कितने अच्छे से हमारी ये कटोरी जुड़ गई और प्लेट भी अच्छे से आ गई है। अब हमें इसमें क्या करना है, हुक वाली पट्टी लगानी है, काज वाली पट्टी लगानी है और फिर फिटिंग की सिलाई लगानी है। तो अगर आप पे फिटिंग की सिलाई नहीं आती है तो प्लीज चैनल में देख लें, ये वीडियो के नीचे हमारे चैनल का नाम आ रहा है Tailoring in Hindi चैनल, आप उस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद ऊपर लिख के आएगा वीडियो, फिर आप उस पर क्लिक कीजिए तो पूरा चैनल आ जाएगा। तो आसान और सरल तरीके से मैंने फिटिंग करना बताया है। तो मेन चीज है कटोरी को हम कैसे जोड़ें। अब तो इसमें हुक वाली पट्टी और काज वाली पट्टी लगानी है, फिर इसको पीछे का जो पल्लर है उसमें जोड़ना है, फिर फिटिंग की सिलाई, फिर बाजू, फिर गले में पाइपिंग या अंदर वाली पट्टी। तो वो मैंने अलग अलग तरीके से बताई है, बाजू को कैसे जोड़ना है और कैसे लगाना है और फिटिंग की सिलाई कैसे लगानी है, एकदम परफेक्ट फिटिंग। तो वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज मेरी इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। कुछ पूछना या सीखना है तो प्लीज नीचे कमेंट करें। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।